स्वागत है आपका और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल remake edupath. आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से जो बीपीएससी के माध्यम से जो बहाल हुए हैं टीचर्स, उनके leaves के बारे में हम जानकारी प्राप्त करेंगे। हम इसमें इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचाएंगे कि बीपीएससी से बहाल टीचर्स को जो राज्यकर्मी को अवकाश मिलते हैं वो किस प्रकार के अवकाश है, वो कौन-कौन से अवकाश है और उस किस प्रकार और कैसे वो अवकाश को लिया जा सकता है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि क्या है ये leaves के सारे टाइप्स और उसको कैसे हम लेते हैं। आइए वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे आग्रह करूंगा कि यदि आप पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो आप सब्सक्राइब जरूर कर लें और यदि पसंद आता है वीडियो तो लाइक जरूर करें। बस आपसे ये मेहनत और ये परिश्रम मैं आपसे बस केवल लाइक के रूप में, यदि आपको पसंद आता है तो वो ये पारिश्रमिक मैं लाइक के रूप में ही मांगता हूं। चलिए आइए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं क्या है। ऑल leaves, आकस्मिक अवकाश, विशेष अवकाश, मातृत्व अवकाश, पितृत्व अवकाश, चिकित्सा अवकाश, अर्जित अवकाश, अध्ययन अवकाश, असाधारण अवकाश, शिशु देखभाल अवकाश, क्षतिपूर्ति अवकाश और अदेय छुट्टियां। ये आपको लगभग 11 प्रकार की छुट्टियां आपको दी हैं, ये आपको मिलती हैं। ये राज्यकर्मी को छुट्टियां ये सारी के सारी आपको मिलती हैं। आइए हम सबकी 11 की अलग-अलग और किस कंडीशन में और कैसे मिलती हैं इसको देखते हैं। चलिए पहले हम देखेंगे आपको आकस्मिक अवकाश को, उसके बाद विशेष, उसके बाद मातृत्व अवकाश को। तो पहले आकस्मिक अवकाश को देखते हैं। आकस्मिक अवकाश यह जो आपको है, यह आपको 16 दिन की आपको आकस्मिक अवकाश सबको दे है। और इसको कैसे लिया जा सकता है? एक बार में 10 दिन से अधिक आकस्मिक अवकाश यानी आकस्मिक छुट्टी नहीं ली जा सकती है। मिलता कितना है? 16। देखिए अगर रविवार, चूंकि 10 दिन से ज्यादा आप नहीं ले सकते, लेकिन कंडीशन इसमें यह है कि रविवार या अन्य अवकाश के दिनों को आकस्मिक छुट्टी के साथ मिलाया जा सकता है, परंतु उक्त अवकाशों को गिनते हुए अनुपस्थित दिनों की संख्या 12 से अधिक नहीं होना चाहिए। यानी आप 10 अधिक से अधिक 10 ले सकते हैं, लेकिन अगर इसके आसपास और इसमें अगर संडे और अन्य छुट्टियां मिलती हैं तो उनको भी निकाल कर यानी आप 12 दिन से ज्यादा विद्यालय में अनुपस्थित नहीं रह सकते हैं। भले 10 दिन आपकी आपका सीएल हो जाएगा, इसको casual leave बोलते हैं, और 2 दिन आपका अन्य छुट्टी इसमें रह सकता है। यानी अनुपस्थिति की कंडीशन में आप 12 दिन से अधिक अनुपस्थित आपके विद्यालय में आप नहीं रह सकते हैं। लेंगे आप 10 अगर संडे और अन्य छुट्टियां भी शामिल होती हैं तब किसी भी हालत में आप 12 दिन से ज्यादा अनुपस्थित नहीं रह सकते हैं। आगे देखते हैं विशेष अवकाश। ये विशेष अवकाश महिला कर्मियों को दे है और ये प्रति माह आपको 2 दिन लगातार आप इसको वो ले सकते हैं। जो भी महिला कर्मी है वो 2 दिन लगातार प्रति माह ले सकते हैं। आइए आगे देखते हैं मातृत्व अवकाश। ये मातृत्व अवकाश कैसे है? पहले 2 संतानों के लिए ध्यान रखना है, फर्स्ट आपको 2 संतानों के लिए आप क्या कर सकते हैं, 180 दिनों का आपको मातृत्व अवकाश दे है। महिलाओं को मातृत्व अवकाश दे होता है।
आगे देखते हैं, अगला है आपको पितृत्व अवकाश, चिकित्सा अवकाश, अर्जित अवकाश, अध्ययन अवकाश। इस स्लाइड में हम लोग इसको जानते हैं। तो पहले देखते हैं हमारे सामने पहला है पितृत्व अवकाश। ये पितृत्व अवकाश क्या है? पंद्रह दिन पहले दो संतानों के लिए आपको आपको पंद्रह दिन का मिलता है किसको? पितृत्व अवकाश पिता को ये मिलता है और पंद्रह दिन मिलता है क्या? पहले दो संतानों के लिए। मातृत्व अवकाश भी औरतों को आपको 180 दिन पहले दो संतानों के लिए और पिता को जो है पंद्रह दिन पहले दो संतानों के लिए मिलता है। क्लियर है? चलिए आगे देखते हैं चिकित्सा अवकाश। चिकित्सा अवकाश में क्या कंडीशन है? देखिए, स्वास्थ्य प्रमाण पत्र के आधार पर, मेडिकल आपको सर्टिफिकेट के आधार पर 180 दिनों के पूर्ण वेतन पर रूपांतरित अवकाश और 60 दिनों के अर्ध वेतन पर रूपांतरित अवकाश मिल सकता है। अब होता क्या है कि अगर आपने हेल्थ सर्टिफिकेट यानी आपने अगर मेडिकल लगाया है तो आपको 180 दिन का आपको मेडिकल मिल सकता है, 180 दिन का भी मिल सकता है और यह आपको अवधि जो है 360 भी हो सकता है। लेकिन अगर आप 180 दिन का लेते हैं तो आपको पूरा वेतन आपको मिलेगा। लेकिन अगर आप वो 360 दिन अवेल करते हैं आप इस मेडिकल को, तो आपको वो मिलेगा आधा। वो आपको कितना मिलने जा रहा है? वो आपको मिलेगा आधा। यहाँ क्लियर लिखा हुआ है, वो आपको अर्ध वेतन यहाँ से मिलेगा। क्लियर है? ये कहानी है आपको मेडिकल में। एक सौ तीन सौ साठ दिन भी ले सकते हैं, उस कंडीशन में आपको आधा वेतन मिलेगा। अगर 180 दिन के लिए जाते हैं तो वेतन पूरा मिलेगा, पूरे महीने का। आइए देखते हैं अर्जित अवकाश। अर्जित अवकाश में क्या कंडीशन है? प्रत्येक एक वर्ष की सेवा, प्रत्येक एक वर्ष की पूर्ण सेवा पर, एक वर्ष के ऊपर आपको चौदह दिनों की छुट्टी अर्जित करते हुए अधिकतम तीन सौ दिनों तक संचित की जा सकती है। अभी के कंडीशन में, अभी के कंडीशन में आपको चौदह अर्जित अवकाश दी है। मांग भले किसी और चीज की हो रही है, अभी अर्जित अवकाश जो है आपको चौदह दिनों तक ही दे है और इसमें आप बचत कितना कर सकते हैं, संचित कितना कर सकते हैं, तीन सौ दिन आप संचित कर सकते हैं। प्रत्येक वर्ष अगर आप पूरी आपकी अवधि आपने काम किया है तो आपको चौदह अर्न लीव मिल सकती है। ऐसा नहीं होता है कि आपने छह महीना ही काम किया और छह वर्किंग डे आपका पूरा नहीं लिया तो उस कंडीशन में अर्न लीव कम हो जाते हैं। ये पूरी फुल वर्किंग ईयर्स की बात है। अगर आपका वर्किंग ईयर पूरा कंडीशन एकदम है, कहीं कोई वेतन नहीं कटा है, चाहे अनुपस्थित नहीं रहे, या यूं मान लीजिए कि पूरा जो भी इस वर्किंग टाइम है, वर्किंग टाइम में अगर आधा कर दिए तो आपका अर्न लीव आधा हो जाएगा। यानी ये आप अर्न लीव हमेशा डिपेंड करता है आपके वर्किंग डेज पर, यह ध्यान रखने की जरूरत है। इसकी गणना ही वैसे होती है। अध्ययन अवकाश, अध्ययन अवकाश की स्थिति है एक समय में बारह महीने या विशेष कारणों में दो वर्षों से अधिक नहीं लिया जा सकता है। यानी एक समय में आप बारह महीने एक साल का ले सकते हैं और अगर विशेष कारण है तो आप दो वर्षों तक, यूं कहा जाए तो दो वर्षों तक आप स्टडी लीव ले सकते हैं। अन्यथा की स्थिति में आप अगर एक समय में चाहें तो बारह महीने और विशेष कारणों में दो वर्षों तक ले सकते हैं। आइए अगला।
क्या है हमारा? अगला हमारा है असाधारण अवकाश और शिशु देखभाल अवकाश। तो देखते हैं पहले असाधारण अवकाश को। असाधारण अवकाश क्या है? नाम से ही जाहिर है, असाधारण अवकाश निम्न विशेष स्थितियों में ली जा सकती है। तो कौन कौन सी स्थितियां हैं? जब नियमावली के अधीन कोई दूसरी छुट्टी अनुमान्य न हो। उसके बाद है दूसरी छुट्टी अनुमान होने पर जब सरकारी सेवक असाधारण छुट्टी के लिए लिखित आवेदन करे, जब दूसरी छुट्टी अनुमान्य होने पर जब लिखित आवेदन करे तो सक्षम प्राधिकार किसी अनुमान्य छुट्टी के साथ या क्रम में असाधारण छुट्टी दे सकता है। लेकिन कौन देगा? वो आपको सक्षम प्राधिकार देगा। अगर आवेदन उनको दूसरी छुट्टी अनुमान होने पर, अगर दूसरी छुट्टी उन्होंने ले रखी है लेकिन फिर उसके बाद आवेदन आता है असाधारण अवकाश का, तो उस छुट्टी के साथ उसके क्रम में असाधारण छुट्टी दे सकता है और बिना छुट्टी के कालावधि को भूतलक्षी प्रभाव के साथ असाधारण छुट्टी में रूपांतरित कर सकता है। क्लियर है? असाधारण आपको छुट्टी मिल सकती है बशर्ते सक्षम प्राधिकार उसको दे। चलिए, आप रेगुलर भी ले रहे हैं और उसके साथ अगर क्रम में उसको जोड़ना चाहते हैं तो असाधारण अवकाश आपको मिल सकता है। और इसमें कहा भी गया कि बिना छुट्टी के कालावधि को भूतलक्षी प्रभाव के साथ असाधारण छुट्टी में रूपांतरित किया जा सकता है। उसके बाद है आपका शिशु देखभाल अवकाश। तो शिशु देखभाल अवकाश की क्या कंडीशन है? तो महिला कर्मचारियों को पूरे सेवा अवधि में केवल दो संतान तक उनकी, देखिए वो एक तो दो संतान के उनकी सेवा के लिए, उनके पालन लालन पालन के लिए, उसके अलावा उनकी परीक्षा के लिए, उनके बीमारी की दशा में, पालन पोषण मैंने बता दिया, या देखभाल के लिए आपको दिया जा सकता है दो संतानों के लिए। तो कितना दिया जा सकता है? देखभाल के लिए दो वर्ष यानी 730 दिनों का शिशु देखभाल अवकाश दिए है। यह अवकाश 15 दिनों से कम का स्वीकृत नहीं किया जाएगा। ये आपको राज्यकर्मी जो होते हैं उन सबको मिलता है 730 दिनों का शिशु देखभाल अवकाश। उसके बाद एक पंचांग वर्ष में तीन बार से अधिक स्वीकृत नहीं किया जा सकता है। कम से कम आपको पंद्रह दिन का मिलेगा, टोटल आपको मिलेगा तीन सात सौ तीस दिन का। और ध्यान रखिए एक वर्ष में आप कम से कम आपको पैंतालीस तो लेना ही पड़ेगा। मान लीजिए अगर तीन बार आप ले सकते हैं तो तीन बार कितना हो सकता है? पंद्रह दिन, पंद्रह दिन, पंद्रह दिन। आपको तीन बार लेना है तो ऐसा ना हो कि एक बार दस ले लिया, एक बार पांच ले लिया, तो कभी पांच नहीं मिलेगा, जब भी मिलेगा पंद्रह मिलेगा और तीन से ज्यादा नहीं ले सकते हैं। तो यही है कहानी। तो आप चाहें तो कितना भी ले, सात सौ तीस तक ले सकते हैं, लेकिन आप जब भी लेंगे तो पंद्रह दिन से कम आप नहीं ले सकते हैं। ऐसा नहीं कि तीन दिन मांगना है तो नहीं मिलेगा, तो पंद्रह दिन और तीन बार ही एक साल में आप ले सकते हैं। यह है शिशु देखभाल अवकाश का कंडीशन। आगे है, अगला है कंडीशन आपका दसवां, क्षतिपूर्ति अवकाश और अदेय छुट्टियां। क्षतिपूर्ति अवकाश का मतलब कंपनसेटरी लीव। कंपनसेटरी लीव कैसे मिलता है? क्षतिपूर्ति अवकाश सरकारी सेवका में सेवकों से सार्वजनिक छुट्टी के दिनों में कार्य के बदले दे है। यानी मान लीजिए कोई आप वर्किंग डे नहीं है, यानी हॉलीडे है, फिर भी आपसे अगर कार्य लिया जाता है तो उसको कंपनसेट किया जाता है एक अवकाश से, जिसको कहा जाता है कंपनसेटरी लीव, जिसका नाम है हिंदी में क्षतिपूर्ति अवकाश। और किसी भी पंचांग वर्ष में क्षतिपूरक अवकाश की अधिकतम सीमा बीस दिन।
एवं एक साथ 12 दिनों से अधिक अवधि के लिए दे नहीं है। यानी क्षतिपूरक अवकाश जो आपको मिलेगा तो पूरे पंचांग वर्ष में 20 से ज्यादा कंपेंसेटरी लीव किसी को नहीं मिल सकता है, और एक साथ 12 से अधिक कंपेंसेटरी लीव आपको मिला हुआ है तो आप इससे ज्यादा नहीं ले सकते। जैसे सीएल की कंडीशन थी ना, यानी 12 यहाँ भी है कि ये जो भी आप आपको कंपेंसेटरी लीव है, जिसको आपको मैंने ये कंपेंसेटरी, इसको सी ऑफ बोलते हैं, कॉम्प ऑफ बोलते हैं, कॉम्प ऑफ बोलते हैं, कंपेंसेटरी लीव को ऐसे सरल भाषा में कॉम्प ऑफ भी बोलते हैं। अब देखिए ये 20 आपको मिल सकता है अधिकतम, और आप 12 दिनों से अधिक अवधि के लिए दे नहीं, एक साथ आप 12 से ज्यादा नहीं ले सकते हैं। उसके अलावा क्षतिपूरक अवकाश का उपभोग किसी पंचांग वर्ष के अगले वर्ष के अंत तक किया जा सकता है। जिस दिन से मिलेगा सेम अगले वर्ष के उस दिन तक उसको किया जा सकता है। ऐसा नहीं है कि कैलेंडर वर्ष से जनवरी में शुरू हुआ, मान लीजिए सितंबर में मिला, सितंबर 2023 में मिला, तो ये ऐसा नहीं है कि दिसंबर, दिसंबर में ये एक्सपायर कर जाएगा, 2023 में एक्सपायर नहीं, ये जाएगा आपको सितंबर 2024 तक, और यही कहा जाता है आपको पंचांग वर्ष। ठीक है, 1 जनवरी से 1 दिसंबर, 1 जन से 1 दिसंबर आपको कहा जाएगा क्या, ये आपको कैलेंडर वर्ष कहा जाता है, लेकिन ये सितंबर 2023 से सितंबर 2024 तक ये कैलेंडर वर्ष कहा जाता है। यही कैलेंडर वर्ष और पंचांग वर्ष में मूल अंतर भी होता है। ठीक है, तो वहीं क्षतिपूरक अवकाश में कहानी ये है कि आप पंचांग वर्ष के अनुसार एक वर्ष के अंदर उसको उपभोग कर सकते हैं और 12 आप लगातार कर सकते हैं। अब देखते हैं अदेय छुट्टियां। अदेय छुट्टियां स्वास्थ्य प्रमाण पत्र के आधार पर पूरे सेवा काल में अर्ध वेतन पर, आधा वेतन पर 180 दिनों के लिए स्वीकृत की जा सकती है। क्या? अदेय छुट्टियां, बशर्ते कि सरकारी सेवा की छुट्टी खत्म होने पर कर्तव्य पर लौटे आने की और उसके बाद आधे वेतन पर उतनी ही छुट्टी उपार्जित करने की आशा हो। उस ये तभी दिया जाता है और 180 दिनों तक दिया जा सकता है आधे वेतन के आधार पर। ये तभी दिया जा सकता है कि उम्मीद है कि वो फिर से दोबारा वो लौट के आ सके, आएगा, अपने कर्तव्य पर वो लौट के आ सकता है और उसके बाद आधे वेतन पर उतनी ही छुट्टी उपार्जित वो करे, यानी आने के बाद वो छुट्टी जो है आधे वेतन पर वो आधी छुट्टियां वो उपार्जित कर लेगा और जितनी छुट्टी उपार्जित करेगा उस पर उसको आधा मिलेगा, यानी कहीं ना कहीं वो आपको ईएल से ये कंसर्न आपका हो जाता है, जहाँ जितना मिला ये कंपनसेट हो जाएगा जाके ईएल से, और ईएल में जितना दिन यहाँ मिला होगा, जितना दिन यहाँ मिला होगा उतना दिन आपको ईएल में आधा वेतन उसका मिलेगा और ईएल में आपको जो भी वेतन मिलता है बेसिक से, बेसिक से वो काउंट की जाता है। यानी जो भी चीजें ईएल में मिलती हैं वो आपको पैसे जो मिलते हैं उसके और लीव, और वो पैसे आपको आपके बेसिक पे उसकी गणना की जाती है। चलिए, उसके अलावा जो यहाँ दिया गया है कि बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक नियुक्ति स्थानांतरण अनुशासनिक कार्रवाई एवं सेवा शर्त नियमावली 2023 के नियम 15(3 में अंकित अन्य सेवा शर्तें राज्य सरकार द्वारा निर्धारित की जाएंगी। ये जो राज्यकर्मी को दी जाने वाली सारी छुट्टियां थी, इसके बारे में हम लोगों ने जाना और राज्यकर्मी को क्या-क्या छुट्टियां मिलती हैं ये हमने इस वीडियो में जाना। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अच्छा लगा है तो लोगों को शेयर जरूर कीजिए। धन्यवाद, जय हिंद।